नमस्कार, जय हिंद साथियों। नई सैन्य भर्ती योजना agnipath योजना के चलते पुरानी भर्ती प्रक्रिया को रद्द किया जा चुका है, जिसमें army exam, airforce enrolment व रिजल्ट को रद्द माना गया है। बात करें अगर army exam की, तो इंडियन आर्मी की ओर से ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर युवाओं को लिखित तौर के ऊपर भी इस बात से अवगत करवाया जा चुका है कि आपका army exam रद्द है और अब नई भर्ती प्रक्रिया के तहत आप तैयारी करें। साथ साथ देश के अलग अलग एआरओ की ओर से भी army exam के रद्द को लेकर स्पष्टीकरण जारी किया जा चुका है। साधारण भाषा में कहें तो इंडियन आर्मी की ओर से लिखित व मौखिक तौर पे दोनों जगह पुरानी भर्ती प्रक्रिया को रद्द बताया जा चुका है। दूसरी ओर airforce enrollment व रिजल्ट का इंतजार कर रहे युवाओं को अभी भी इस बात का संशय है कि उन्हें अभी तक लिखित तौर पे एयरफोर्स की ओर से उनके एनरोलमेंट व रिजल्ट को लेके रद्द होने की बात से अवगत नहीं करवाया गया है। और ताजा अगर बात की जाए तो PM Grievance पोर्टल या RTI दोनों ओर से हमें रिप्लाई मिला है airforce enrollment रिजल्ट व army exam को लेके, जिसमें army exam को लेके तो आर्मी अभी भी साफ कह रही है कि हमने उसको रद्द कर दिया है, आपको नई भर्ती योजना agnipath के तहत तैयारी करनी चाहिए। लेकिन एयरफोर्स की ओर से अभी भी इस बात को कहा जा रहा है कि आप निरंतर एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट या फिर वायु सैनिकों के चयन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आपको निरंतर विजिट करना चाहिए। हमने RTI वे जो प्रीमियम PM Grievance पोर्टल है उन दोनों जगह से इनके रद्द होने के ऊपर स्पष्टीकरण की बात सामने रखी थी, लेकिन जवाब के तौर पे अभी भी इंडियन एयरफोर्स की ओर से लिखित तौर पे किसी भी प्रकार से पुरानी भर्ती प्रक्रिया को रद्द नहीं बताया गया है। आप में से कई साथी ये बोलेंगे कि सर एयरफोर्स के कई अधिकारी तो मीडिया के सामने इस बात का कह चुके हैं, दावा कर चुके हैं। तो आपको बता दें कि मीडिया उनसे जब सवाल करता है, एयरफोर्स की बात कर रहा हूं मैं यहां, मीडिया अगर एयरफोर्स के अधिकारियों से सवाल करता है तो एयरफोर्स के अधिकारी यही जवाब देते हैं कि नई भर्ती प्रक्रिया के तहत ही एंट्री होगी। पुरानी भर्ती प्रक्रिया का जब जवाब मांगते हैं तो agnipath का नाम जिक्र करते हैं, ना कि पुरानी भर्ती प्रक्रिया के ऊपर एयरफोर्स के अधिकारी किसी भी प्रकार का स्पष्टीकरण दे रहे हैं। साधारण भाषा में कहें तो युवाओं को इस बात की चिंता है। एयरफोर्स के विपरीत अगर बात करें आर्मी वाले युवाओं की, तो आर्मी वाले युवा ये सोच रहे हैं कि उनके केस के स्टेटस को लेके आर्मी क्लियर कर चुकी है, केस नहीं बल्कि उनके मुद्दे को लेके बोले तो army exam को लेके इंडियन आर्मी क्लियर कर चुकी है लिखित व मौखिक तौर पे ऊपर की आपका रद्द हो गया है, जबकि एयरफोर्स में इशारों इशारों में रद्द की बात कही गई है, जबकि लिखित व मौखिक तौर पर क्लियरेंस अभी तक नहीं दिया गया है। युवाओं को चिंता यह है कि उनको तो ज्वाइनिंग मिल जाएगी, हमारे army exam का क्या होगा। ये बात हमने सैन्य मामलों के जानकारों के सामने रखी। उनकी ओर से हमें कहना है कि मामला कोर्ट में विचाराधीन है। युवाओं को चिंता इसलिए नहीं करनी चाहिए क्योंकि आप लोग डिफरेंस मानते हैं कि वहां तो ज्वाइनिंग होनी है और हमारा तो army exam है, फिर मेरिट है, फिर ज्वाइनिंग है। ऐसा कतई नहीं है, क्योंकि army exam की तैयारी करने वाले युवाओं के बीच में भी ऐसे युवा थे जिनकी संख्या तकरीबन बीस परसेंटेज है।
एनसीसी वाले युवाओं की भी बात नहीं कर रहा, उन युवाओं की बात कर रहा हूं जिनके फादर्स, जिनके भाई या जिनके कोई भी रिलेशन, जिनके रिलेशन सर्टिफिकेट में शहीदों का एक जो दर्जा है वो उन युवाओं को मिलता है, जिसके तहत उन युवाओं का एग्जाम नहीं होता, डायरेक्ट ज्वाइनिंग होती है। ठीक वैसे ही समकक्ष होगा airforce enrollment का। army exam में जो शहीद कोटे से जो युवा भर्ती देखते हैं उनकी स्थिति तो airforce enrollment से ज्यादा मजबूत है, क्योंकि airforce enrollment में तो पीएसएल की जो लिस्टेड है उसके पश्चात आपको, अ, कैंडिडेट्स कितने लिए जाते हैं ये तमाम पेच है वो वहां अटके रहते हैं। लेकिन एयरफोर्स के विपरीत अगर army exam के उन युवाओं की अगर बात की जाए जो केवल शहीद कोटे से आते हैं, उनकी केवल ज्वाइनिंग बाकी है। डिफेंस एक्सपर्ट्स का मानना है कि युवाओं को किसी भी प्रकार से चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि न्याय की स्थिति समकक्ष है airforce enrollment और army exam को। हालांकि भले ये स्थिति क्लियर है कि एयरफोर्स अभी तक लिखित तौर के ऊपर रद्द करने की बात सामने नहीं की है, हालांकि उन्होंने ये जरूर कहा है मौखिक तौर के ऊपर, लेकिन स्पेशली अगर क्लियरेंस की बात करें तो जैसे आर्मी ने किया वैसे एयरफोर्स ने नहीं किया है। लेकिन युवा हमें लगातार टेलीग्राम है, ट्विटर है, उसके माध्यम से ये क्वेश्चन भेज रहे हैं कि एयरफोर्स में तो लिखित तौर के ऊपर जवाब दे रहा है। हालांकि हमने जो RTI लगाई थी उसमें भी एयरफोर्स इस बात को क्लियर कर रहा है कि आपको निरंतर ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर विजिट करते रहना चाहिए। हम निरंतर उस वेबसाइट के ऊपर विजिट कर रहे हैं, लेकिन उससे ज्यादा उस बात के ऊपर अब जोर दे रहे हैं कि इन युवाओं को न्याय कैसे मिले। इस वीडियो के माध्यम से सौ बात की एक बात ये कहेंगे, तीनों, अ, जो युवा तैयारी करते हैं airforce enrollment रिजल्ट वे, अ, इनरोलमेंट की स्थिति में है, उनको बताना चाहेंगे कि आपको निरंतर किसी भी प्रकार से परेशानी की जरूरत नहीं है, न्याय मिलेगा तो समकक्ष के दायरे में मिलेगा। अब आप इसको पॉजिटिव ले या नेगेटिव, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन जो भी RTI हमारी ओर से लगाई गई है उनके माध्यम से जो भी रिप्लाई मिले ये हमारे लिए मजबूत पक्ष है, क्योंकि हमने 14 जून के पश्चात RTI लगाई थी और उसमें लिखित स्टेटमेंट जानने की कोशिश की। इस लिखित स्टेटमेंट के माध्यम से आर्मी ने क्लियर कर दिया है कि वो एग्जाम को रद्द कर चुकी है, आपको नई भर्ती के तहत तैयारी करनी चाहिए, जबकि एयरफोर्स ने अभी भी इस बात को नहीं माना है। आप इसको लेके क्या सोचते हैं हमें जरूर बताइएगा, क्योंकि आपके सुझावों को हम हमेशा सैन्य मामलों के जानकारों के साथ साझा करते हैं और उसके पश्चात वहां से जो भी विश्लेषण भरी जानकारी मिलती है वो आप तक वापस पहुंचाने का प्रयास करते हैं। आप देख रहे थे ad army point. Video के अंत तक बने रहने के लिए पूरे ad army point परिवार के, अ, सभी साथियों का दिल से शुक्रिया। मिलेंगे फिर ताजा सटीक विश्लेषण भरी वीडियो के साथ। अपने मेजबान दिनेश को दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।